हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? I hope बहुत ही अच्छे होंगे, अपनी पढ़ाई में व्यस्त भी बहुत होंगे। एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel E-Learning with Priyal पर। डिस्कस करते हैं आज का सेशन। हम लोग cockroach के बारे में डिस्कस कर रहे थे, तो आज इसका Part:-2 होने वाला है cockroach का। बेसिकली इसके फर्स्ट पार्ट में मैंने आपको इसकी एक्सटर्नल मॉर्फोलॉजी कंप्लीट कराई है, सेगमेंटेशन किस तरह से है, पूरा स्ट्रक्चर आपको मेंशन कराया है। तो आज हम लोग डिस्कस करेंगे बाकी बचे जितने फीचर्स हैं उसके बारे में डिस्कस करते हैं। सबसे पहले आज हम बात करने वाले हैं इनके अपेंडेजेस के बारे में। तो जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं, बेसिकली arthropods क्यों, मतलब कि arthropods का मतलब ही ये होता है कि आर्थ्रो मतलब कि जॉइंटेड, पोड्स मतलब फीट, यानी कि जो भी इनके अपेंडेजेस हैं उनमें सब में जॉइंट प्रेजेंट होते हैं। तो ये इनका यूनिक करेक्टरिस्टिक है बेसिकली सभी arthropods का। तो presence of jointed appendages is a very characteristic feature of arthropods. सभी ये बात जानते हैं, बहुत नई बात नहीं है, बेसिक बात है बहुत ज़्यादा। तो बात करते हैं बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ के बारे में। होता क्या है कि जो इनका हर एक सेगमेंट है, कितने सेगमेंट कौन से एरिया में प्रेजेंट होते हैं, ये मैंने आपको ऑलरेडी मेंशन कराया है। यदि आपने प्रीवियस सेशन यानी कि लेक्चर 1 नहीं लिया है तो डिटेल में डिस्कस किया हुआ है मैंने, वहाँ जाकर आप लेक्चर 1 ले लेना, तभी आपको लेक्चर 2 समझ में आएगा। प्रॉपर cockroach का इस तरह से हम कंसेप्ट क्लियर करते चल रहे हैं ताकि एक भी क्वेश्चन हमारा इस सेशन से बाहर ना जाए। चाहे हमारे ये 2 से 3 सेशन में कंप्लीट हो पूरा जो सेशन है cockroach का, लेकिन डिस्कस कुछ इस तरह से करेंगे कि आपके दिमाग में चीज़ें एकदम फिट हो जाएं, कोई भी क्वेश्चन इससे बाहर नहीं जाएगा। ठीक है, यदि आप कंसिस्टेंसी से हर एक सेशन लेते हैं, होता क्या है कि हर एक सेगमेंट, बेसिकली ईच सेगमेंट, देखो बॉडी में हर बहुत सारे सेगमेंट्स होते हैं, उनके पास होना क्या चाहिए कि लेटरल अपेंडेज प्रेजेंट होने चाहिए। लेकिन जो cockroach की बात अगर आती है ना, तब तो इनके जो अपेंडेज थोड़े रिड्यूस हो जाते हैं। होता क्या है कि जो 4 पेयर अपेंडेजेस प्रेजेंट होते हैं हेड में, जिनको कि हम कहते हैं सिफेलिक अपेंडेजेस, बाकी 3 पेयर्स अपेंडेज जो प्रेजेंट होते हैं वो होते हैं थोराक्स में। तो ये बात आप यहाँ ध्यान रखना कि 4 पेयर जो अपेंडेजेस कहाँ प्रेजेंट होते हैं हेड वाले रीजन में, जबकि 3 पेयर अपेंडेजेस कहाँ प्रेजेंट होते हैं थोराक्स के रीजन में। तो ये बात हमें समझ आ गई है। अब नेक्स्ट बात अगर हम करते हैं सिफेलिक अपेंडेजेस के बारे में, जैसे कि मैं आपको बता दूं कि टोटल जो सिफेलिक अपेंडेजेस जो हेड और रीजन प्रेजेंट है ना अपेंडेजेस, वो कौन-कौन से हैं? वो हैं आपके एंटीनी हैं, मैंडिबल्स हैं, first maxillary and second maxillary. ये चारों जो अपेंडेजेस हैं ये कहलाते हैं मिलाकर, इनको मिलाकर बनता है सिफेलिक अपेंडेजेस, जो कि कहाँ प्रेजेंट होते हैं हेड वाले रीजन में। ठीक है, जैसे कि सबसे पहले हम बात करते हैं एंटीनी के बारे में, बिकॉज देखो एंटीनी से भी क्वेश्चन पूछा गया है, तो इसलिए हमको कोई भी कंसेप्ट छोड़ के नहीं चलना है, स्किप नहीं करना, जल्दीबाजी में कुछ भी स्किप नहीं करना है, क्वेश्चन कहीं से भी आ सकता है। तो इसलिए हमारा जो टॉपिक है ना उसके बारे में डिटेल पढ़ लो यार, बिल्कुल डिटेल में जाकर स्टडी कर लें, तो कुछ क्वेश्चन बाहर कहाँ से आएगा, फिर एग्जाम में कहाँ से क्वेश्चन देगा यदि हम अच्छे से हर एक चीज़ को प्रिपेयर करते चलेंगे। तो एंटीनी के बारे में अगर हम बात करते हैं तो एंटीनी बेसिकली होते क्या हैं? एंटीनी जो होते हैं cockroach के पास, तो ये एक जोड़े में प्रेजेंट होते हैं, यानी कि दो होते हैं, एक पेयर में प्रेजेंट होते हैं, काफ़ी लंबे होते हैं और सिलेंड्रिकल होते हैं, थोड़ी धागे नुमा संरचना रहती है इनकी, इतने पतले से होते हैं ये, और काफ़ी मोबाइल होते हैं, यानी कि मूवमेंट करने वाले होते हैं, मोबाइल होते हैं इनका, ये काफ़ी टेक्सटाइल होते हैं।
थर्मल होते हैं। इनफैक्ट ओल्फैक्टरी रिसेप्टर्स ऑर्गन्स भी होते हैं। ओल्फैक्टिक मतलब समझते ही होंगे आप, ये तो बेसिक सी बात होती है, आप सभी जानते हैं। मैंने अपने जो बेसिक लेक्चर में अच्छे से बताया सब चीज़ों के बारे में। अब बात करते हैं हर एक एंटीना, दो एंटीनी प्रेजेंट होते हैं, मतलब एक पेयर में है तो दो हो गए ना। हर एक एंटीनी कुछ सेगमेंट, कुछ छोटे छोटे सेगमेंट से मिलकर बना होता है। उन सेगमेंट्स को हम लोग कहते हैं पोडोमियर्स। तो पोडोमियर्स क्या होते हैं ये आपको आए एग्जाम में तो आप बता ही देना है आपको कि पोडोमियर्स होते हैं भैया एंटीनी के छो-, एंटीनी छोटे छोटे सेगमेंट से मिलकर बने होते हैं, जिनको कि हम क्या कहते हैं, पोडोमियर्स। घबराने की बात कुछ नहीं है, सिर्फ करना इतना है कि सेशन को बहुत ईमानदारी से ले लो बस आप, और पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कर दिया करो, शेयर भी कर दिया करो, सब्सक्राइब भी कर दिया करो। और quiz कराए जाते हैं, कम्युनिटी पोस्ट होता है चैनल का, वहाँ आपको हर दिन quiz कराए जाते हैं, वो quiz भी आप किया किया टिक किया कीजिए बेसिकली। और कोई भी डाउट्स हैं आपके तो मुझे कमेंट सेक्शन में बताया करें। इनफैक्ट Telegram चैनल ज्वाइन कर सकते हैं आप, वहाँ कोई भी क्वारी है ना तो आप बता सकते हैं। Telegram चैनल पर ही आपको सभी पीडीएफ प्रोवाइड की जाएंगी, लेकिन तब जब आप सब्सक्राइब, सब्सक्राइब करेंगे। जितने भी सब्सक्राइबर्स हैं उनके लिए मेरी तरफ से गिफ्ट है कि जितने भी हमारे टॉपिक हैं उन सबकी पीडीएफ आपको प्रोवाइड की जाएगी। अब बात करते हैं पोडोमियर्स के बारे में। फर्स्ट बेसल पोडोमियर क्या कहलाता है? स्कैप कहलाता है। ये काफ़ी बड़ा होता है। हम सेगमेंट्स के बारे में बात करें, एंटीनी के सेगमेंट जो मिलकर बने होते हैं। सेकंड कहलाता है पेडिसिल। पेडिसिल थोड़ा नैरो होता है, लॉन्गिट्यूड रहता है। बाकी का जो बचा हुआ पार्ट है एंटीनी का, उसे हम कहते हैं फ्लैजिलम। इस फ्लैजिलम पर क्या होता है, यहाँ पर छोटे छोटे कांटेनुमा संरचना प्रेजेंट होती हैं, जिन वो कैसे होते हैं, सेंसरी सीटी होते हैं। बेसिकली जो एंटीनी है ना, नेचर में होते हैं इनके सेंसरी, मतलब कि, अ, थोड़े सेंसरी होते हैं नेचर में, सेंसिटिव भी होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट मतलब इनके ओल्फैक्टरी जो भी मूवमेंट होती है वहाँ से इनको कैच कर पाते हैं कुछ वाइब्रेशंस वगैरह को। अब हम बात करते हैं माउथ पार्ट्स के बारे में। माउथ पार्ट से हर बार क्वेश्चन डेफिनेटली आना ही आना है, तो माउथ पार्ट्स के बारे में बात करते हैं। स्ट्रक्चर भी मैंने लिए है इसके आगे। माउथ पार्ट के बारे में बात करते हैं तो जो मतलब कि माउथ पार्ट जो होते हैं cockroach के, हेल्प किसमें करते हैं? खाने को बाइट करने यानी कि काटने में, तोड़ने में मदद करते हैं, इनफैक्ट च्यूइंग चबाने में मदद करते हैं। ये बहुत बार पूछा कि किस तरह का अडेप्टेशन है बेसिकली माउथ पार्ट्स का, तो मैंडिबुलेट टाइप इनका अडेप्टेशन होता है। मैंडिबुलेट टाइप इनका फूड जो टाइप है बेसिकली कैसा होता है, मैंडिबुलेट टाइप। तो इसको डबल मार्क कर लेना, आ सकता है क्वेश्चन एग्जाम में पूछा गया। इनफैक्ट माउथ पार्ट में क्या क्या चीज़ें होती हैं ये एक बार देख लेते हैं। cockroach के माउथ पार्ट में एक तो होता है लेब्रम। लेब्रम को हम लोग कहते हैं अपर लिप कहें, लेब्रम कहें, सेम बात होती है, कंफ्यूजन नहीं करना है बिल्कुल भी। नेक्स्ट होता है लेबियम। देखो स्पेलिंग गलत लिखी हुई है, इसको ठीक कर लो अभी। Labium, L A B I U M. तो लेबियम क्या है? लेबियम होता है लोअर लिप, और अपर लिप क्या है? लेब्रम। लेब्रम, लेबियम समझ में आ गया, ठीक है। फिर होते हैं मैक्सिली। मैक्सिली काफ़ी सेगमेंटेड हैं, और जो मैक्सिली है ना, संरचना में ऐसा लगता है जैसे कि cockroach की लेग है ना, cockroach की लेग भी वैसे दिखने में लगती है, और मैक्सिली जो होते हैं जो कि माउथ पार्ट्स हैं वो भी दिखने में वैसे ही लगते हैं। तो इसलिए मैंने लिखा है स्पेशली सेगमेंटेड होते हैं and resemble to a leg, इनके जो पैर होता है ना उसकी तरह दिखाई देते हैं। मैंडिबल्स प्रेजेंट होते हैं, और फिर होता है हाइपोफेरिंग्स। हाइपोफेरिंग्स कहते हैं टंग को, ठीक है।
नेक्स्ट हम बात करें मैक्सिला के बारे में बात करते हैं तो एक बार मैं आपको स्ट्रक्चर दिखा दूं। देखो ये होता है प्रॉपर लेब्रम, जो कि क्या है, अपर लिप है किसका, cockroach का। इस पर क्या प्रेजेंट होते हैं, ये सेंसरी सीटी प्रेजेंट होते हैं। फिर ये है मैंडिबल जो कि पेड़ में प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट अगर मैं बात करूं, आप यहाँ देखें ये है हाइपोफेरिंग्स, ये क्या है, हाइपोफेरिंग्स होता है, इसकी टंग का रीजन है। नेक्स्ट हम बात करते हैं, नेक्स्ट है ये मैक्सिला। मैक्सिला दो हैं, आप यहाँ देखिए जो मैक्सिला रीजन है ना, ये देखने में बिल्कुल ऐसे, मैं आपको उसकी लेग भी दिखाऊंगी आगे, तो जितना cockroach की लेग दिखने में लगती है ना, सेम वैसे इनके मैक्सिला भी दिखने में लगते हैं। मैक्सिला भी पेयर हैं दो में, ठीक है। और ये होता है लोअर लिप, जिसको कि हम कहते हैं लेबियम, और ये कई सारी चीज़ों से मिलकर बने होते हैं। मैक्सिला की अगर हम बात करें तो मैक्सिला में क्या क्या प्रेजेंट है भाई, देखो पाल्प प्रेजेंट है, मैक्सिलरी पाल्प है, स्टाइप्स हैं, कार्डो हैं, हर एक सेगमेंट मिलकर बनाता है क्या, पूरा पार्ट बनाता है। वहीं हम बात करते हैं लोअर लिप के बारे में, तो लोअर लिप देखें आप, मेंटम भी प्रेजेंट होता है इसमें, ये पेल्पाइगर है, प्रीमेंटम है, सबमेंटम है। तो जितने भी पार्ट है ना मिलकर क्या बनाते हैं, प्रॉपर अपर लिप यहाँ बना दिया है इन्होंने। हाइपोफेरिंग्स पे सलाइवा डक्ट प्रेजेंट होती हैं जो कि सलाइवा का सिक्रीशन करती हैं, ठीक है। अब यहाँ देखें आप, ये मैंडिबल्स इनके पास कुंडल प्रेजेंट होते हैं। तो इस तरीके से संरचना कुछ ऐसी होती है इनके माउथ पार्ट्स की, ठीक है। बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ध्यान से देखा करें। मैक्सिला, मैक्सिला में क्या क्या चीज़ प्रेजेंट है, मैक्सिला में कार्डो है, स्टाइप्स है, गैलिया है, लसीनिया है, in fact five segmented maxillary palp भी प्रेजेंट होते हैं। तो यहाँ देखें आप, मैक्सिला ये रहा ना, पूरा मैक्सिला कैसे प्रेजेंट है, देखो कार्डो है, स्टाइप्स है, मैक्सिलरी पल्प है, जो कि पांच सेगमेंट्स मिलकर बने होते हैं। नेक्स्ट अगर हम बात करें, अब हम बात करते हैं कि भाई देखो ये क्वेश्चन भी आ सकता है कि जो स्टडी है माउथ पार्ट की cockroach की, वो किसके अंदर की जाती है। तो माउथ पार्ट की जो स्टडी, माउथ पार्ट के बारे में जो चर्चा की जाती है ना इंसेक्ट्स के बारे में, वो इनकी होमोलॉगी और एडेप्टेशन के अंदर ही हम इनको पढ़ते हैं, कोई अलग से स्टडी नहीं है, बस होमोलॉगी और एडेप्टेशन के अंदर इनको पढ़ लिया जाता है। अब हम नेक्स्ट बात करते हैं थोरासिक अपेंडेजेस के बारे में। बेसिकली होता क्या है, थोरासिक हम सिफेलिक पढ़ चुके हैं, अब हम बात करते हैं थोरासिक अपेंडेजेस के बारे में। जो थोराक्स रीजन प्रेजेंट होते हैं ना अपेंडेजेस, उनको क्या कहते हैं, थोरासिक अपेंडेजेस कहते हैं। तो हर एक थोरासिक सेगमेंट में क्या होता है, एक पेयर लंबी लंबी सी इनकी लेग होती हैं, जो कि कैसे लोकोमोटरी होती हैं, ठीक है। जितनी भी लेग होती है ना इनकी, जितने भी जॉइंट मतलब पैर हैं, ठीक है, वो सभी स्ट्रक्चर सिमिलर, यानी कि बिल्कुल देखने में संरचना बिल्कुल एकदम सेम लगती है। लेग जो होते हैं cockroach के, वो पांच सेगमेंट में बटे हुए होते हैं, पांच सेगमेंट से मिलकर बने हुए होते हैं जो लेग हैं। और सीक्वेंस भी याद कर लेना, पहला होता है, बेस से याद कर रहे हैं, कॉक्सा, ट्रोकेंटर, फीमर, टीबिया, टार्सस। ये इनकी लेग का पूरा सिस्टम है। ये सेगमेंटेशन कुछ इस तरह से होता है। स्ट्रक्चर भी देख लें आप एक बार, प्रॉपर ये स्ट्रक्चर है। सबसे पहले आता है कॉक्सा, थोड़ा फूला हुआ भाग होता है। ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है कि जो सबसे सोलन पार्ट होता है ना लेग ऑफ cockroach का, वो कौन सा है, तो वो होता है कॉक्सा। Then उसके बाद आता है ये होता है ट्रोकेंटर वाला रीजन, फिर आती है फीमर, ये फीमर वाला रीजन है, और ये होती है टीबिया। और अब ये क्वेश्चन सेकंड भी पूछा जा सकता है आपसे कि cockroach के लेग का सबसे लंबा पार्ट कौन सा होता है, तो सबसे लंबे पार्ट की अगर बात की जाए तो वो होता है टीबिया, सबसे फूले हुए पार्ट की बात की जाए तो वो होता है कॉक्सा, ठीक है। तो ये बात आपको याद कर लेना, दोनों ही पॉइंट्स का नोट कर लेना।
हर एक बात को लिख लिया करें। फिर होता है टार्सस, सबसे नीचे यहाँ होता है टार्सस जो कि सेगमेंटेड है, और यहाँ क्लॉज यानी कि इनके क्लॉज पाए जाते हैं इस रीजन पर, ठीक है। नेक्स्ट अगर हम बात करें, यही बात आगे की गई कि जो टार्सस है ना, टार्सस सब डिवाइड, वापस से डिवाइड होता है पांच टार्सोमियर्स में। लास्ट वाले को हम कहते हैं प्री टार्सस, जिसमें कि क्लॉज होते हैं, जिसमें कि एरोलियम वगैरह देखे जाते हैं। तो ये रीज़न हमने पढ़ लिया। नेक्स्ट अगर हम बात करें, ये बात कही गई है कि जो सबसे फूला हुआ भाग होता है इनकी लेग जो होती है cockroach, सबसे फूला हुआ भाग कौन सा दिया होता है? कॉक्सा, जो मैं आपको ऑलरेडी बता चुकी हूँ। सबसे लंबा भाग, longest segment in the leg of cockroach is tibia. सबसे लंबा भाग जो होता है cockroach की लेग का वो कौन सा होता है? टीबिया होता है। कुछ इस तरीके से मैं इसलिए प्रिपेयर करती हूँ पीडीएफ को, हिंदी और इंग्लिश दोनों ही माध्यम के बच्चों को कोई प्रॉब्लम ही ना हो, तो इसलिए बस ध्यान से समझा करें हर एक सेशन को। नेक्स्ट बात करते हैं एक इंपॉर्टेंट चीज़, एनल सरकाई के बारे में आप लोग जानते होंगे, एनल स्टाइल के बारे में जानते होंगे, तो वो बात कर लेते हैं एक बार, कंफ्यूजन हो जाता है ना कई बार। एनल सरकाई जो होते हैं बेसिकली, जो एनल सर्कस है, एनल सरकाई कहीं एक ही बात होती है, ये एक पेयर में प्रेजेंट होते हैं, जॉइंटेड स्ट्रक्चर्स हैं। ये कहाँ प्रेजेंट होते हैं? टर्गाइट जो है ना दसवां सेगमेंट पर, दोनों ही सेक्सेस में, मेल हो या फीमेल हो, एनल सरकाई दोनों ही सेक्सेस में प्रेजेंट होते हैं, और वो भी कहाँ? दसवें सेगमेंट पर। जबकि जो एनल सर्कस हैं, मतलब वही बात की गई, एनल सर्कस पंद्रह सेगमेंट से मिलकर बने होते हैं और दसवें सेगमेंट पर ये प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करते हैं, देखो ये है पूरा मेल स्ट्रक्चर। मेल में दोनों ही चीज़ें पाई जाती हैं, एनल सर्कस भी और एनल स्टाइल भी। तो ये जो है ना, ये ये रीज़न है एनल सर्कस का। ये कहाँ प्रेजेंट है? टर्गाइट वाले, मतलब कि टर्गम वाले रीजन में दसवें सेगमेंट पर। क्या? एनल सर्कस। और एनल सर्कस कितने सेगमेंट से मिलकर बने होते हैं? टोटल पंद्रह सेगमेंट से मिलकर ये बने होते हैं, और ये होते हैं एनल स्टाइल। ये रीजन क्या है? ये है एनल स्टाइल, और ये दोनों प्रेजेंट होता है, मेल में भी है, डोर्सल व्यू और ये वेंट्रल व्यू है, ठीक है, एक ही बात है ये। अब हम बात करते हैं फीमेल के बारे में, तो ये फीमेल है, फीमेल में एनल स्टाइल एब्सेंट होते हैं। यहाँ सिर्फ क्या प्रेजेंट होते हैं? यहाँ सिर्फ प्रेजेंट होते हैं एनल सर्कस, एनल स्टाइल इनमें प्रेजेंट नहीं होते हैं। तो ये इनका रीज़न है, ओविपोसिटर वाल्व यहाँ प्रेजेंट होते हैं, बाकी मेल में ये रीज़न नहीं होता है। तो आप यहाँ देख सकते हैं, ये नीचे वाला रीज़न किसका था? फीमेल का। फीमेल में एनल स्टाइल एब्सेंट होते हैं, सिर्फ क्या प्रेजेंट होते हैं? सिर्फ प्रेजेंट होते हैं एनल सर्कस। नेक्स्ट हम बात करते हैं एनल स्टाइल जो है, बेसिकली एनल स्टाइल में क्या प्रेजेंट होते हैं? कांटेनुमा संरचना है, नाइन सेगमेंट प्रेजेंट होते हैं, वो आप बता चुकी हूँ। एनल सर्काई जो होते हैं, यहाँ पर क्या होता है, इनमें सेंसरी हेयर्स प्रेजेंट होते हैं जो कि थोड़े सेंसिटिव होते हैं, साउंड के लिए, वाइब्रेशंस के लिए, इनके लिए होते हैं, बाकी कोई इंपॉर्टेंट यूज़ नहीं है इनका। विंग्स के बारे में बात कर लेते हैं, विंग्स क्या होते हैं इनके, विंग्स कैसे होते हैं? बिस मतलब तीन पेयर लेग को छोड़कर बाकी थोराक्स में और भी दो पेयर विंग्स प्रेजेंट होते हैं, जो कि क्या करते हैं, इनके जो abdomen which dorsally cover the entire abdomen, जो इनका अंदर का पूरा एब्डोमन होता है उसको कवर करने का काम कौन करते हैं? विंग्स ही तो करते हैं। जब विंग्स को अगर हम हटाते हैं तो हर एक सेगमेंट अच्छे से दिखता है प्रॉपर।
दो पेयर हैं। फर्स्ट पेयर, फर्स्ट पेयर को विंग्स के जो फर्स्ट पेयर है उसको हम मीजोथोरासिक के नाम से भी जान सकते हैं। जो फर्स्ट पेयर होता है ना विंग्स का, वो काफ़ी मोटे होते हैं, हार्ड होते हैं, लेदरी होते हैं नेचर में। प्रोटेक्टिव यानी कि इनका फंक्शन ही ये होता है कि इनको मतलब प्रोटेक्ट करने का काम करते हैं। बाकी उड़ते तो ये है नहीं, ज़्यादा उड़ तो सकते नहीं, कर्सोरियल होते हैं, तो इनका यूज़ ही सिर्फ इतना होता है, प्रोटेक्ट करने का काम करते हैं cockroach को। तो इनको हम क्या कहते हैं, टेगमाइना कह सकते हैं, फिर एलिट्रा कह सकते हैं। जो फर्स्ट पेयर होता है ना विंग्स का, उनको हम एलिट्रा कह दें, टेगमाइना कह दें, सेम बात होती है, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करते हैं सेकंड पेयर के बारे में। सेकंड पेयर जो होते हैं मेटाथोरासिक, ये काफ़ी पतले से होते हैं, काफ़ी सॉफ्ट होते हैं, बहुत मेम्ब्रेनियस होते हैं। आप ये बात जानते हैं cockroach उड़ तो सकते नहीं है, कर्सोरियल यानी कि तेज़ भागने वाले इंसेक्ट हैं, बच जाते हैं एकदम। लेकिन विंग जो होते हैं इनको डेंजर यानी कि खतरे से बचाने काम करते हैं। तब इन पर हमला हो रहा होता है तो अपने विंग्स को ढककर आराम से बैठ जाते हैं ताकि इनको कोई पहचान ना सके, ठीक है। तो ये इनका फंक्शन होता है विंग्स का। नेक्स्ट हम बात करते हैं बॉडी कैविटी के बारे में। बॉडी कैविटी जो होती है इनकी हीमोसील टाइप होती है, हीमोसील टाइप को ज़्यादा पढ़ना इसमें है नहीं। अब हम बात करें डाइजेस्ट सिस्टम के बारे में। इनका डाइजेस्ट सिस्टम से भी कई बार क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो एलिमेंट्री कनाल जो होती है ना इनकी काफ़ी बड़ी होती है, कॉइल्ड होती है और तीन मेन पार्ट्स में डिवाइड हुई होती है। वो तीन पार्ट्स कौन कौन से, ये भी बात कर लेते हैं। एक तो होता है फोरगट, एक होता है मिडगट और देन होता है हैंडगट। फोरगट को एक अनदर नेम से भी जानते हैं हम लोग, जिसको कि हम कहते हैं स्टोमेडियम। ये जो फोरगट है ना, इसको भी पांच मेन पार्ट में बांटा गया है। वो पांच मेन पार्ट मिलकर क्या बनाते हैं, फोरगट या फिर स्टोमेडियम बनाते हैं। वो फाइव मेन पार्ट्स कौन कौन से हैं, बकल चैम्बर है, फेरिंग्स है, ईसोफेगस है, क्रॉप है एंड गिजार्ड है। कि पांचों पार्ट मिलकर क्या बनाते हैं, फोरगट बनाते हैं। नेक्स्ट बात करते हैं, नेक्स्ट बात करते हैं गिजार्ड के बारे में। गिजार्ड के बारे में क्वेश्चन आ जाता है, इसलिए मैंने आप मेंशन किया है। गिजार्ड काफ़ी मस्कुलर ऑर्गन होता है इनकी बॉडी का, जिसमें कि छः क्यूटिकुलर टीथ होते हैं जो कि खाने को क्रश करने का काम करते हैं। तो गिजार्ड का एक इंपॉर्टेंट फंक्शन है क्योंकि क्रशिंग करता है फूड की। मिडगट के बारे में बात कर लेते हैं। सेकंड पार्ट है एलिमेंट्री कनाल का। मिडगट कहें, मीजेंट्रॉन कहें, सेम बात होती है। काफ़ी छोटा सा रीजन है, काफ़ी ट्यूबुलर है और इसमें एंडोडर्म की लाइनिंग होती है। इसका जो एंटीरियर पार्ट है ना, एंटीरियर एंड जो होता है मिडगट का, उसमें मीजेंट्रॉन में यहाँ eight blind glandular hepatic caecae present होते हैं। हेपेटिक केसी क्या काम करते हैं, डाइजेस्टिव एंजाइम को सिक्रीट करने का काम करते हैं। एक इंपॉर्टेंट चीज़ पता है, पेरिट्रोफिक मेम्ब्रेन से क्वेश्चन पूछा जाता है कि पेरिट्रोफिक मेम्ब्रेन क्या होती है। तो पेरिट्रोफिक मेम्ब्रेन जो होती है ना, ये काफ़ी पतली सी होती है, काइटिन और प्रोटीन की बनी हुई होती है। और इसका काम पता है क्या होता है, ये मीजेंटेरॉन के अंदर के पार्ट को कवर करने का काम करती है और ये काफ़ी ट्रांसपेरेंट होती है नेचर में। तो इसलिए ये भी बात याद रखनी कि पेरिट्रोफिक मेम्ब्रेन कैसी होती है। पेरिट्रोफिक मेम्ब्रेन सिक्रीट होती है गिजार्ड से। गिजार्ड का जो रीजन है ये सिक्रीट करता है पेरिट्रोफिक मेम्ब्रेन को और ये क्या करती है, प्रोटेक्ट करती है मिडगट के वॉल को। फूड पार्टिकल वगैरह से कोई एब्रिकेशन ना हो जाए, इस वजह से उनको प्रोटेक्ट करने का काम करती है। नेक्स्ट हम बात करते हैं हाइंड गट के बारे में। थर्ड पार्ट, पार्ट होता है एलिमेंट्री कैनाल का, जिसको कि हम हाइंड गट कहें, प्रोक्टोडियम कहें, सेम बात होती है, जिसमें कि क्या क्या चीज़ें होती हैं, ईलियम बनाता है, ईलियम, कोलन और रेक्टम, इन तीनों से मिलकर हाइंड गट का निर्माण होता है। Cockroach ओमनीवोरस है, मतलब कि हर तरह के फूड पार्टिकल पर ये फीड करता है।
ठीक है। हर तरह के फूड पार्टिकल्स पर, ये फीड्स नहीं है भाई, फीड है, टाइपिंग एरर हो जाता है काफ़ी, तो इग्नोर क्या करें, ठीक कर लिया करें, करेक्शन कर लिया करें खुद को, ठीक है। तो cockroach बेसिकली हर तरह के ऑर्गन मैटर पर फीड करता है। डाइजेस्टिव एंजाइम भी पूछे जाते हैं कि जो भैया सलाइवा के डाइजेस्टिव एंजाइम कौन कौन से हैं, तो जाइमेज भी होता है, एमाइलेज भी होता है। बहुत सारे जो न्यूट्रिएंट्स हैं उनका डाइजेशन कहाँ होता है, ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है। तो जितने भी न्यूट्रिएंट्स होते हैं ना फूड के, वो ज़्यादातर कहाँ डाइजेस्ट होते हैं, क्रॉप वाले रीजन में। और क्रॉप का रीजन कहाँ था मैंने आपको बता ही दिया है। एब्जॉर्प्शन जो होता है डाइजेस्ट फूड का वो कहाँ होता है, यानी कि जब खाना का एब्जॉर्प्शन होता है कौन से रीजन में होता है, मिड गट या फिर मेजेंट्रॉन में इनका डाइजेशन होता है। ये बात भी आपको याद रख लेनी है, मतलब कि एब्जॉर्प्शन होता है ज़्यादातर फूड पार्टिकल्स का। एक बार हम लोग एलिमेंट्री कैनाल देख लेते हैं प्रॉपर। ये हेड है, एक बार इसका देख लेते हैं, ये हेड है, ये ब्रेन है, कंपाउंड है, मैं आपको बताए थे, ये है कॉर्पस कैलेटम है, कॉर्पस एलेंटम, सलाइवरी ग्लैंड्स हैं, ये प्रॉपर यहाँ ईसोफेगस स्टार्ट हो जाता है। ये विसरल गैंग्लियन है, ये क्रॉप रीजन जहाँ की ज़्यादातर फूड पार्टिकल्स डाइजेस्ट होते हैं। ये हिपैटिक केस जहाँ पे डाइजेस्ट, डाइजेस्टिव एंजाइम सिक्रीट होते हैं। ये गिजार्ड वाला रीजन जहाँ पे कि क्रश करने का काम होता है फूड को। ये मीजेंटेरॉन है, ठीक है, यहीं पर पेरिट्रॉफिक मेम्ब्रेन पाई जाती है। अब हम बात करते हैं कोलन है, ये रेक्टम है, ये टर्गम है, किस चीज़ के पार्ट है मैंने आपको बता ही दिया है। तो प्रॉपर डाइजेस्ट सिस्टम यहाँ कंप्लीट हो चुका है। नेक्स्ट हम बात करेंगे circulatory system, excretory system, reproductive system, तीन सिस्टम बचे हुए हैं। नेक्स्ट थर्ड पार्ट में हम कंप्लीट कर देंगे cockroach वाले पूरे सेशन को। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए bye. Thank you so much for watching. Please do like, share and subscribe.